नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। देश में एक दिन में दो लाख से अधिक कोरोना की जाँच, कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर छप्पन दशमलव सात शून्य प्रतिशत हुई। भारत तिब्बत सीमा पुलिस नई दिल्ली के छतरपुर स्थित राधा स्वामी सत्संग ब्यास के कोविड देखभाल केंद्र की ज़िम्मेदारी नोडल एजेंसी के रूप में संभालेगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, भारत और रूस के संबंध विशेष सामरिक साझेदारी पर आधारित। रूस ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत के दावे का समर्थन किया। और भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने कहा, नकारा और ठुकराया परिवार समूचे विपक्ष के बराबर नहीं। दोपहर समाचार में मैं हूँ प्रियंका अरोड़ा और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी रवि कपूर। देश में एक दिन में कोविड 19 के दो लाख से अधिक मामलों की जाँच करने का आज नया रिकॉर्ड बनाया गया है। तीन महीने पहले ये आंकड़ा प्रतिदिन 100 मामलों की जाँच का था। हमारे संवाददाता ने बताया है कि जाँच के मामलों में ये उल्लेखनीय वृद्धि अस्पतालों, जाँच प्रयोगशालाओं और विभिन्न संस्थाओं के सम्मिलित प्रयास से संभव हो पाई है।
कोरोना वायरस महामारी के कारण देश एक अभूतपूर्व संकट से गुजर रहा है। इस स्थिति से प्रभावी ढंग से निपटने और आत्मनिर्भर बनने के लिए सरकार ने कोविड 19 परीक्षण के लिए आवश्यक उपकरणों और सामग्रियों को विकसित करने के लिए स्वदेशी निर्माणकर्ताओं को बढ़ावा दिया है। इस साल जनवरी में भारत में पुणे के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में कोविड 19 के लिए केवल एक परीक्षण प्रयोगशाला थी। आज एक हजार सरकारी और निजी प्रयोगशालाएँ देशभर में कोरोना वायरस के नमूनों का परीक्षण कर रही हैं। आईसीएमआर कोरोना जांच के लिए नई प्रयोगशालाओं और आरटीपीसीआर किटों को मंजूरी देकर अपनी सुविधाओं में निरंतर बढ़ोतरी कर रहा है। अब तक विभिन्न कंपनियों की कुल 123 आरटीपीसीआर किटों का मूल्यांकन किया जा चुका है। आईसीएमआर ने आरटीपीसीआर परीक्षण के साथ साथ कंटेनमेंट जोन में कोविड 19 की जांच के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट किट के उपयोग की भी सिफारिश की है। ये परीक्षण किट बिना प्रयोगशाला परीक्षण के तेजी से जांच करने में मददगार साबित होंगी। इसके अलावा भारत उच्च गुणवत्ता, कम लागत वाले परीक्षण स्वैब का भी उत्पादन कर रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप रिकॉर्ड समय में लाखों स्वैब का उत्पादन हुआ है, वो भी आयातित स्वैब की तुलना में बेहद किफायती दामों पर। हालांकि इन कदमों के बावजूद भारत जैसे बड़े देश में परीक्षण तक पहुंच एक बड़ी चुनौती बनी हुई है। इससे निपटने के लिए आईसीएमआर ने देश के विभिन्न हिस्सों में परीक्षण की पहुंच और उपलब्धता को बेहतर बनाने के लिए अतिरिक्त परीक्षण विधियों को शामिल करने का सुझाव भी दिया है। भूपेंद्र सिंह, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली।
भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने कहा है कि उसने अब कोविड 19 के नमूनों की जाँच के लिए देश भर में एक हजार प्रयोगशालाओं की व्यवस्था की है। एक ट्वीट में आईसीएमआर ने इसे देश में परीक्षण सुविधाओं में ऐतिहासिक उपलब्धि बताया। परिषद ने कहा है कि वर्तमान में कोविड 19 परीक्षण के लिए 730 सरकारी और 270 निजी प्रयोगशालाएँ हैं। देश में कोविड 19 संक्रमण से स्वस्थ होने की दर छप्पन दशमलव सात शून्य प्रतिशत हो गई है। अब तक दो लाख अट्ठावन हजार छह सौ पचासी संक्रमित रोगी ठीक हो गए हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान दस हजार चार सौ पचानवे रोगी स्वस्थ हुए। वर्तमान में एक लाख तिरासी हजार बाईस लोगों का इलाज चल रहा है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने बताया है कि कुल पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ नए मामले आने के साथ संक्रमित लोगों की कुल संख्या चार लाख छप्पन हजार एक सौ तिरासी हो गई है। देश में कोविड 19 महामारी के फैलने से लेकर अब तक की ये सबसे अधिक संख्या है। एक दिन में इस संक्रमण से चार सौ पैंसठ लोगों की मृत्यु होने के साथ मृतकों की संख्या चौदह हजार चार सौ छिहत्तर हो गई है।
भारत तिब्बत सीमा पुलिस ने नई दिल्ली के छतरपुर स्थित राधा स्वामी सत्संग ब्यास के कोविड देखभाल केंद्र की ज़िम्मेदारी संभाल ली है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दिल्ली सरकार के अनुरोध पर भारत तिब्बत सीमा पुलिस को इस केंद्र में चिकित्सक और अन्य स्वास्थ्यकर्मी उपलब्ध कराने के लिए नोडल एजेंसी नियुक्त किया है। इस केंद्र में शुक्रवार से 2000 बिस्तरों की सुविधा शुरू हो जाने की संभावना है। इसे बढ़ाकर 10,200 तक ले जाया जा सकता है। ये देश का सबसे बड़ा कोविड देखभाल केंद्र होगा। यहाँ पर भारत तिब्बत सीमा पुलिस और अन्य केंद्रीय पुलिस संगठनों के करीब एक हज़ार डॉक्टर और दो हज़ार स्वास्थ्यकर्मी तैनात किए जाएँगे। महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और सामान्य जनजीवन वापस लाने के प्रयासों के अंतर्गत लॉकडाउन में चरणबद्ध तरीकों से रियायतें दी जा रही हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि बृहन मुंबई नगर निगम ने मुंबई में मिशन यूनिवर्स टेस्टिंग की शुरुआत की, जिसके अंतर्गत एक लाख एंटीजन टेस्ट किट उपलब्ध कराए जाएँगे।
राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार एंटीजन परीक्षण केवल आईसीएमआर द्वारा अनुमोदित एसडी बायोसेंसर कंपनी के किट के माध्यम से ही होगा। वर्तमान में उपलब्ध आरटीपीसीआर परीक्षण की तुलना में यह एंटीजन परीक्षण किट उच्च जोखिम वाले समूहों और अन्य गंभीर बीमारी वाले मरीजों में संक्रमण की पहचान केवल 15 से 30 मिनटों में करेगा ताकि इन मरीजों को समय पर चिकित्सा उपचार दिया जा सके। इसके अलावा कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग वाले लोगों के परीक्षण में और ऐसे मरीजों को तुरंत चिकित्सा सहायता देने में मददगार साबित होगी। बृहन्मुंबई नगर निगम ने शहर के 35 बड़े निजी अस्पतालों से अनुरोध किया है कि वे परीक्षण के लिए यह किट खरीदें। कॉरपोरेट हाउस और निजी कार्यालय भी संक्रमण के लिए अपने कर्मचारियों का प्रशिक्षण करने के लिए यह रैपिड टेस्टिंग किट खरीद सकते हैं। मुंबई नगर निगम ने कहा है कि 70 वर्ष से अधिक आयु के लोग बिना पर्चे के खुद का परीक्षण कर सकते हैं। वहीं यूनिवर्सल टेस्टिंग मिशन अंतर्गत नगर निगम ने ई पर्चे के आधार पर प्रयोगशालाओं द्वारा कोविड 19 परीक्षणों की अनुमति भी दी है। सोनाली घड़ियाल पाटिल, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
नागपुर स्थित राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान के कोविड जाँच केंद्र में कोरोना के अब तक तीन हज़ार से अधिक नमूनों की जाँच की गई है। संस्थान के निदेशक डॉक्टर राकेश कुमार ने बताया कि संस्थान के पास प्रतिदिन 50 नमूनों की जाँच करने की क्षमता है। उन्होंने बताया कि संस्थान ने इस जाँच के लिए सभी आवश्यक अनुमति प्राप्त कर ली है। उत्तर प्रदेश सरकार ने कोरोना के संदिग्ध रोगियों की शीघ्र पहचान के लिए राज्य में एंटीजन टेस्ट शुरू किए हैं। हमारे संवाददाता ने बताया है कि राज्य के पाँच शहरों में आज ये टेस्ट किए गए।
पहले चरण में एंटीजन टेस्ट की शुरुआत लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर और कानपुर में की गई है। बाद में इसे मेरठ मंडल के जिलों में भी शुरू किया जाएगा, जहां से लगातार कोविड संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। इन टेस्ट से कोविड के मामलों की जल्दी और सटीक जानकारी मिल सकेगी। फिलहाल प्रदेश के सभी पचहत्तर जिलों में कोविड के छह हजार एक सौ नवासी सक्रिय मामले हैं और बारह हजार एक सौ सोलह मरीज पूरी तरह ठीक होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं। बीते चौबीस घंटों में राजधानी लखनऊ में कोविड के बहत्तर नए मामलों का पता चला है। इन मरीजों में एक साल की उम्र तक के छोटे बच्चे और अस्सी साल की उम्र तक के बुजुर्ग शामिल हैं। प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि प्रदेश में विभिन्न समूहों के नमूनों की जांच की जा रही है। कल auto rickshaw driver, bus driver और ट्रक ड्राइवरों के नमूने लिए गए। सरकार जल्दी ही इन टेस्ट के नतीजे भी सामने रखेगी। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
तमिलनाडु के मदुरई में सात दिन की पूर्णबंदी कल रात से लागू हो गई। ये इस महीने के अंत तक चलेगी। लॉकडाउन का उद्देश्य शहर और आसपास के उपनगरों में कोरोना संक्रमण को रोकना है। तमिलनाडु में कल 2,516 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। राज्य में कोविड संक्रमित लोगों की संख्या चौसठ हजार छह सौ तीन हो गई है।
कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए चेन्नई के साथ ही अब मदुरई में भी पूर्णबंदी लागू कर दी गई है। पूर्णबंदी का उद्देश्य कोरोना के फैलाव की श्रृंखला तोड़ना है। मदुरई के साथ ही उसके उपनगरीय क्षेत्र तथा गांव में भी पूर्णबंदी को कड़ाई से लागू किया जा रहा है। पेट्रोल पंप सहित आवश्यक वस्तुओं की दुकानें दोपहर बाद दो बजे तक खुली रहेंगी, लेकिन स्वास्थ्य सेवाएं बिना किसी प्रतिबंध के जारी रहेंगी। इस बीच मुख्यमंत्री पलनीसामी वर्तमान स्थिति की समीक्षा के लिए आज जिला कलेक्टरों के साथ बैठक करेंगे। चेन्नई से जयसिंह की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मैं शशिभूषण त्रिपाठी।
नगालैंड में कोविड 19 के सत्रह नए मामले मिलने के बाद राज्य में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन हो गई है। राज्य के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने एक ट्वीट में बताया कि 448 नमूनों की जांच की गई, जिनमें से 17 मामलों की पुष्टि हुई। तीन पुष्ट मामलों में से 206 का इलाज चल रहा है, जबकि 141 स्वस्थ हुए हैं।
अरुणाचल प्रदेश के कोविड केयर सेंटर में कल कोविड 19 के 16 नए मरीजों की पुष्टि होने के साथ संक्रमितों की संख्या एक सौ अट्ठावन हो गई है। 120 मरीजों का इलाज चल रहा है तथा 38 मरीज स्वस्थ हो गए हैं। मिजोरम में कोविड 19 के तीन और नए मामले सामने आने के बाद राज्य में कुल संक्रमितों की संख्या 145 हो गई है। आधिकारिक बयान के अनुसार 19 मरीज स्वस्थ हो गए हैं और 126 संक्रमितों का इलाज चल रहा है। पुदुचेरी में कोविड 19 के उनसठ नए मामले मिलने के बाद राज्य में संक्रमितों की संख्या दो सौ सत्तासी हो गई है। अट्ठावन नए मामले पुदुचेरी से और एक माहे से मिला है। ग्यारह लोगों को कल शाम उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई और दो सौ छिहत्तर लोगों का इलाज चल रहा है। ओडिशा के पुलिस महानिदेशक अभय ने जनता से अनुरोध किया है कि वे पुरी की यात्रा पर न आएं। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि इस बार जनता को भगवान जगन्नाथ के दर्शन की अनुमति नहीं है, इसलिए वे पुरी शहर में न आएं। समूचे पुरी जिले में 22 जून की रात 9 बजे से वाहनों की आवाजाही पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, जिसे बाद में संशोधित करके शहर के सिर्फ कुछ इलाकों तक सीमित कर दिया गया। उच्चतम न्यायालय की अनुमति के बाद पुरी में इस बार रथ यात्रा कई प्रतिबंधों के साथ की जा रही है।
आकाशवाणी से विशेषज्ञों की सलाह श्रृंखला में कोविड 19 के बारे में प्रमुख चिकित्सकों की राय प्रसारित की जाती है। आकाशवाणी समाचार से बातचीत में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स के एनेस्थेसियोलॉजी विभाग की डॉक्टर एस राजेश्वरी ने लोगों को घरों में रहने और स्वच्छता बनाए रखने की सलाह दी है।
We have seen that there is a severe shortage of ICU facilities in the most developed of countries. And in order that we do not face the same calamity in our country, it is vital that we do not stress the health system by becoming more sick and bringing more patients. And for this, I urge that you must stay at home and must maintain hand hygiene to reduce the number of patients coming into the hospital.
AIIMS के ही लैब मेडिसिन की प्रोफेसर डॉक्टर पूर्वा माथुर ने कहा है कि वायरस के प्रसार को रोकने के लिए सुरक्षित दूरी बहुत जरूरी है।
The coronavirus spreads by droplets when a person coughs or sneezes. These droplets do not travel beyond 1 meter and that is why it's important to maintain social distancing.
Akashvani का समाचार सेवा प्रभाग आज फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। ये कार्यक्रम रात नौ बजकर तीस मिनट से एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है।
वरिष्ठ मनोचिकित्सक और सलाहकार डॉक्टर अवधेश शर्मा चर्चा में भाग लेंगे। श्रोता स्टूडियो में हमारे टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक पाँच सात छह सात पर फोन कर विशेषज्ञ से सवाल पूछ सकते हैं। श्रोता शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 पर भी सवाल पूछ सकते हैं। Twitter handle at A I R news alerts पर hash tag ask A I R के जरिए भी सवाल पूछे जा सकते हैं। कार्यक्रम हमारी website news on A I R dot com और हमारे YouTube channel news on A I R official पर भी उपलब्ध रहेगा। Mobile app news on A I R से भी अपडेट लिए जा सकते हैं। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
अपने साथ अपनों का ध्यान रखो, बड़े बुजुर्गों का तुम ध्यान रखो। दो बात करो, कुछ मदद करो, कोरोना के चलते याद रखो। घर की सफाई ना भूलना, हाथों को धोना मत भूलना। सुरक्षित दादा दादी नाना नानी अभियान, अपने साथ अपनों का ध्यान।
ये आकाशवाणी है।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। देश में एक दिन में दो लाख से अधिक कोरोना की जांच, कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर छप्पन दशमलव सात शून्य प्रतिशत हुई। भारत तिब्बत सीमा पुलिस नई दिल्ली के छतरपुर स्थित राधा स्वामी सत्संग ब्यास के कोविड देखभाल केंद्र की जिम्मेदारी एक नोडल एजेंसी के रूप में संभालेगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, भारत और रूस के संबंध विशेष सामरिक साझेदारी पर आधारित। रूस ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत के दावे का समर्थन किया। और भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने कहा, नकारा और ठुकराया परिवार समूचे विपक्ष के बराबर नहीं।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत और रूस के संबंध विशेष सामरिक साझेदारी पर आधारित हैं। उन्होंने कहा कि रूस ने आश्वासन दिया है कि दोनों देश के बीच मौजूदा सैन्य अनुबंध जारी रहेंगे और कुछ मामलों में इन्हें कम समय में आगे ले जाया जाएगा। श्री राजनाथ सिंह कल मॉस्को में रूस के उप प्रधानमंत्री यूरी बोरिसोव के साथ बैठक के बाद मीडिया से बातचीत कर रहे थे। रूस की तीन दिन की यात्रा पर गए रक्षा मंत्री ने आज विजय दिवस परेड की पचहत्तरवीं वर्षगांठ में भाग लिया। उन्होंने बताया कि भारत की तीनों सशस्त्र सेनाओं के दस्ते का भी परेड में शामिल होना गौरव की बात है। श्री राजनाथ सिंह ने कहा कि उनकी मॉस्को यात्रा कोविड 19 महामारी के बाद किसी भारतीय प्रतिनिधिमंडल की पहली विदेश यात्रा है। अपनी यात्रा को विशेष मैत्री का परिचायक बताते हुए श्री राजनाथ सिंह ने कहा कि कोविड महामारी की तमाम कठिनाइयों के बावजूद भारत और रूस के द्विपक्षीय संबंध विभिन्न स्तरों पर अच्छे हैं।
भारत और रशिया का एक special and privilege strategic partnership वाला रिलेशनशिप है। हमारा डिफेंस रिलेशनशिप इसका एक महत्वपूर्ण पिलर है। मुझे भरोसा दिलाया गया है कि ऑनगोइंग कॉन्ट्रैक्ट्स को मेंटेन किया जाएगा और न केवल मेंटेन किया जाएगा, बल्कि उनको और तेजी से कम समय में पूरा भी किया जाएगा।
श्री सिंह ने कहा कि रूस के उप प्रधानमंत्री के साथ उनकी बैठक में भारत रूस रक्षा सहयोग की समीक्षा की गई और इसे और आगे ले जाने पर चर्चा हुई। श्री सिंह ने कहा कि रक्षा संबंध दोनों देशों के संबंधों का महत्वपूर्ण स्तंभ है और इस दिशा में भारत के सभी प्रस्तावों का रूस की ओर से सकारात्मक जवाब मिला है। रक्षा मंत्री ने कहा कि भारत और रूस की पारंपरिक मैत्री मजबूत है और दोनों देशों के बीच आपसी हित के मामलों पर सहयोग जारी है। उन्होंने रूस की जनता और विशेष रूप से वहां के बुजुर्गों को शुभकामनाएं दी, जिन्होंने दोनों देशों की साझा सुरक्षा के लिए अपार सहयोग दिया। श्री राजनाथ सिंह ने उन भारतीय सैनिकों को भी याद किया जिन्होंने दूसरे विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान दिया। इनमें से कई भारतीय सैनिकों ने सोवियत सेना को युद्ध में सहयोग दिया।
भारतीय सैनिकों ने भी लाखों की संख्या में इस वर्ल्ड वार में भाग लिया और हमें भी काफी कैजुअल्टीज का सामना करना पड़ा है। हमारे कई सैनिक युद्ध में सोवियत आर्मी को सहायता पहुंचाने के लिए भी कार्यरत थे। यह काफी गौरव का विषय है। यह हमारे दोनों देशों के आर्म्ड फोर्सेज के बीच एवरलास्टिंग फ्रेंडशिप की यह एक मिसाल है।
भारत और रूस के रक्षा मंत्रियों की बैठक रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल रोधी प्रणाली जल्दी खरीदने के मामले में काफी महत्वपूर्ण है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन इस वर्ष भारत की यात्रा कर सकते हैं।
रूस ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत के दावे का समर्थन किया है। रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने कहा कि रूस, भारत और चीन की बैठक में संयुक्त राष्ट्र के संभावित सुधारों पर चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि भारत सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता के लिए प्रबल दावेदार है। उन्होंने कहा कि रूस भारत की उम्मीदवारी का समर्थन करता है और मानता है कि भारत सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बन सकता है। रूस, भारत और चीन के विदेश मंत्रियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आयोजित त्रिपक्षीय बैठक के दौरान संयुक्त राष्ट्र में सुधारों पर चर्चा की। सुरक्षा परिषद में पाँच स्थायी और दस अस्थायी सदस्य हैं। सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे लद्दाख की दो दिन की यात्रा के दूसरे दिन आज पूर्वी लद्दाख की जमीनी हकीकत की समीक्षा कर रहे हैं। सेना प्रमुख कल लेह पहुँचे थे। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने आज कहा कि बैंकों के सभी कर्मचारियों की सुरक्षा हम सभी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। श्रीमती सीतारामन सूरत की उस घटना पर प्रतिक्रिया कर रही थीं जिसमें बैंक परिसर में एक महिला बैंक कर्मी पर एक पुलिस कर्मी ने हमला कर दिया। अपने अनेक ट्वीट में वित्त मंत्री ने बताया कि उन्होंने सूरत के पुलिस आयुक्त ब्रह्मभट्ट से बात की है और वे स्वयं बैंक शाखा का दौरा करेंगे और कर्मचारियों को उनकी सुरक्षा का भरोसा दिलाएँगे।
श्रीमती सीतारामन ने बताया कि पुलिस आयुक्त ने कहा कि दोषी पुलिसकर्मी को तत्काल निलंबित किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि देश के बैंक विभिन्न चुनौतियों का सामना करते हुए सभी लोगों को सेवाएँ दे रहे हैं और उनके कर्मचारियों की सुरक्षा और सम्मान पर कोई आघात नहीं होना चाहिए।
केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने युक्ति अर्थात ज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के माध्यम से कोविड 19 का मुकाबला करने के युवा भारत के प्रयास कार्यक्रम के दूसरे चरण का शुभारंभ किया है। इस कार्यक्रम का लक्ष्य देश के उच्च शिक्षा संस्थानों में व्यावसायिक रूप से सक्षम प्रौद्योगिकियों और स्टार्टअप से संबंधित व्यावसायिक क्षमता और सूचनाओं को व्यवस्थित रूप से आत्मसात करने में मदद करना है। प्रतिभागियों को संबोधित करते हुए श्री पोखरियाल ने कहा कि युक्ति का दूसरा चरण कोविड महामारी के बारे में प्रासंगिक जानकारी की पहचान करने के लिए युक्ति के पहले संस्करण का तर्कसंगत विस्तार है। भारतीय तटरक्षक बल ने गुजरात के जखाऊ तट के पास कुछ द्वीपों से करीब एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए मूल्य की चरस बरामद की है। सरकारी सूत्रों के अनुसार ये चरस कच्छ के कुछ द्वीपों में तटरक्षक बल द्वारा इस महीने की 17 से 22 तारीख तक चलाए गए निगरानी और खोज अभियान के अंतर्गत बरामद की गई। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
भारतीय तटरक्षक बल के सूत्रों के अनुसार प्रतिकूल मौसम के बावजूद यह ऑपरेशन किया गया। तटरक्षक बल ने होवरक्राफ्ट के कप्तान के रूप में एक साहसी महिला अधिकारी के नेतृत्व में रबर की और नौकाओं की लैंडिंग पार्टी द्वारा इन द्वीपों पर कार्रवाई की। भारतीय तटरक्षक बल ने हाल ही में तटीय सुरक्षा को मजबूत बनाने के लिए जखौ में एक होवरक्राफ्ट स्क्वाड्रन को कार्यान्वित किया था, जिसका अच्छा परिणाम मिला है। चरस के सभी पैकेटों को मरीन पुलिस को सौंप दिया गया है। विभिन्न एजेंसियों द्वारा उसकी जांच की जाएगी। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने लश्कर ए तैयबा के चार आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। बारामूला जिले के सोपोर इलाके के मुकाम पोथका और चांदपोरा से कल इन्हें गिरफ्तार किया गया। पूछताछ में चारों ने आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के निर्देश पर पुटखा में पुलिस चौकी पर ग्रेनेड हमले की बात स्वीकार की। मिजोरम के कुछ इलाकों में आज सवेरे आठ बजकर दो मिनट पर चार दशमलव एक तीव्रता का भूकंप आया। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के अनुसार इसका केंद्र चंफाई से 31 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पश्चिम में 10 किलोमीटर गहराई में था। आधिकारिक रिपोर्ट में बताया गया है कि रविवार से लगातार चौथी बार राज्य में भूकंप आया है। जानमाल के नुकसान की कोई खबर नहीं है। इस बीच राज्य के मौसम केंद्र ने इस सप्ताह भारी वर्षा और भूस्खलन की चेतावनी जारी की है।
मध्य प्रदेश सरकार ने सभी कॉलेज विद्यार्थियों को प्रोन्नत करने और परीक्षा के बिना उन्हें अगले सत्र में प्रवेश देने का फैसला किया है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि इससे राज्य के सत्रह लाख सतहत्तर हजार से अधिक विद्यार्थियों को लाभ होगा।
राज्य सरकार के इस फैसले से मध्य प्रदेश में सत्रह लाख सतहत्तर हजार से अधिक स्नातक और स्नातकोत्तर स्तर के छात्र लाभान्वित होंगे। हालांकि कोई भी ऐसा छात्र जो परीक्षा के माध्यम से अपने ग्रेड में और सुधार करना चाहता है, उसके पास परीक्षा देने का विकल्प होगा। इस बीच सरकार ने यह फैसला भी लिया है कि राज्य के सभी स्कूल इकतीस जुलाई तक बंद रहेंगे। इसके अलावा बारहवीं कक्षा के उन छात्रों के लिए जो किसी भी कारण से बोर्ड परीक्षा नहीं दे पाए हैं, एक बार फिर परीक्षा आयोजित की जाएगी। स्कूल शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव ने बताया कि दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं राज्य में पूर्ण हो चुकी हैं, इसलिए दसवीं का परीक्षा परिणाम जुलाई के पहले सप्ताह में और बारहवीं के परीक्षा परिणाम जुलाई के तीसरे सप्ताह में आने की संभावना है। उन्होंने बताया कि अगले सप्ताह से बच्चों को किताबें वितरित करने की व्यवस्था भी की जा रही है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com और हमारे mobile app news on A I R slash Hindi पर भी उपलब्ध हैं।
अरे बबलू, लॉकडाउन खुलते ही टहलने निकल पड़े। महामारी अभी फैली हुई है।
सरपंच जी टहलने नहीं, काम पे वापस जा रहे हैं।
तुझे डर नहीं लगता वायरस पकड़ लेगा?
पहले थोड़ा बहुत डर लगता था, फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावधानी बरती तो ये बीमारी होने की संभावना कम है। सबसे महत्वपूर्ण है ये मास्क। काम पर मास्क हमेशा पहनूँगा, समय समय पर हाथ धोता रहूँगा और दूसरों से हर वक्त कम से कम दो गज की दूरी बनाए रखूँगा। खुद को, दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूँगा।
अरे भाई, मेरी ज़िम्मेदारी बनती है तुझे चेतावनी देना, सो दे दिया।
जब देश के मेडिकल और स्वच्छता कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की।
बबलू, तुझे कुछ हो गया तो?
हजारों लोग इस बीमारी को हराकर ठीक हो चुके हैं और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी और उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएँ, देश को आत्मनिर्भर बनाएँ। जय हिंद।
दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है।
कांग्रेस पार्टी पर परोक्ष हमला करते हुए भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने कहा है कि देश द्वारा नकार और ठुकरा दिया गया परिवार समूचे विपक्ष के बराबर नहीं है और किसी एक परिवार के हित भारत के हित में नहीं है। अनेक ट्वीट में उन्होंने कहा कि राष्ट्र एकजुट है और हमारी सशस्त्र सेनाओं का भरपूर समर्थन कर रहा है और ये समय एकता और एकजुटता का है। श्री नड्डा ने कहा कि प्रश्न पूछना विपक्ष का अधिकार है और सर्वदलीय बैठक में स्वस्थ चर्चा के दौरान अनेक नेताओं ने कई महत्वपूर्ण सुझाव दिए। भाजपा अध्यक्ष ने कहा कि इन नेताओं ने आगे की दिशा तय करने के लिए केंद्र का पूरा समर्थन किया, लेकिन केवल एक ही परिवार अपवाद था।
भारतीय रेलवे नियमित समय सारणी के अनुसार चलने वाली रेलगाड़ियों के लिए 14 अप्रैल या उससे पहले बुक किए गए सभी रेल टिकटों के पैसों की पूर्ण वापसी करेगा। रेलवे ने एक वक्तव्य में कहा है कि ऐसे सभी टिकटों को रद्द कर दिया जाएगा और मौजूदा प्रावधानों के अनुसार पूरा पैसा रिफंड किया जाएगा। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली ने पहले से उपचार करा रहे रोगियों के लिए कल से ओपीडी सेवाएँ फिर शुरू करने का फैसला किया है। ये सेवाएँ पिछले तीन महीने से बंद थीं। एम्स ने कोविड 19 संक्रमण पर नियंत्रण में जुट जाने के बाद 24 मार्च से ओपीडी सेवाएँ बंद कर दी थीं। एम्स के निदेशक ने आरंभ में प्रत्येक विभाग के लिए केवल 15 रोगियों के अपॉइंटमेंट को मंजूरी दी है। कुछ दिनों में ये संख्या बढ़ा दी जाएगी। इसके अलावा उन विभागों में सीमित संख्या में नए रोगियों के लिए भी अनुमति दी जाएगी जो ओपीडी परामर्श शुरू करना चाहते हैं। हालाँकि सेवाएँ शुरू किए जाने से पहले चरण में शाम की ओपीडी के लिए कोई अपॉइंटमेंट नहीं दिया जाएगा। एम्स ने कहा है कि विभाग ये निर्णय लेंगे कि वे रोगियों को सीधे बुलाएँ या अपॉइंटमेंट देने से पहले उनसे ऑनलाइन परामर्श करें। किसी भी विभाग से अपॉइंटमेंट दिए जाने के बाद कंप्यूटर केंद्र और ओपीडी प्रभारी को ये विभागीय सूची 48 घंटे पहले उपलब्ध करानी होगी। महाराष्ट्र पुलिस ने कहा है कि चीनी हैकर्स ने पिछले पाँच दिनों में भारत के सूचना प्रौद्योगिकी ढांचे और बैंकिंग क्षेत्र पर चालीस हजार से अधिक साइबर हमलों का दुष्प्रयास किया है। साइबर सेल से संबद्ध विशेष पुलिस महानिरीक्षक यशस्वी यादव ने कहा कि आंकड़ों के मिलान से पता चलता है कि ज्यादातर हमले चीन में चेंगदू इलाके से हुए। उन्होंने कहा कि हमलों का उद्देश्य बैंकिंग, बुनियादी ढांचे और IT सेवाओं में समस्याएँ पैदा करना था। इन समस्याओं में इंटरनेट प्रोटोकॉल को हाईजैक करना और फिशिंग जैसी रुकावटें शामिल थीं। पुलिस ने इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को इस तरह के हमलों पर ध्यान देने, मजबूत फायरवॉल बनाने और सुरक्षा साइबर सुरक्षा ऑडिट करने की सलाह दी है। महाराष्ट्र साइबर सेल के अधिकारियों के अनुसार इन हैकरों पर करीब 20 लाख भारतीय ईमेल आईडी के डेटाबेस होने का संदेह है।
और अब एक नजर आज के मौसम पर।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और आज हल्की वर्षा हुई। न्यूनतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अधिकतम तापमान 33 डिग्री रहेगा। मुंबई में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे, हल्की बारिश होने का अनुमान है। चेन्नई में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे और हल्की वर्षा या बूंदाबांदी हो सकती है। कोलकाता में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और एक या दो बार गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं। चंडीगढ़ में आसमान सामान्य रूप से बादलों से घिरा रहेगा और बिजली कड़कने की भी संभावना है। देहरादून में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और एक या दो स्थानों पर वर्षा होने या गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। हैदराबाद में भी आज शाम या रात को वर्षा या गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं। बेंगलुरु में सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे और हल्की वर्षा की संभावना है। अहमदाबाद में भी सामान्य रूप से बादल छाए रहेंगे और हल्की वर्षा हो सकती है। भोपाल में आसमान आंशिक रूप से बादलों से घिरा रहेगा और बारिश या गरज के साथ आंधी चलने की संभावना है। पटना में भी आसमान बादलों से घिरा रहेगा और हल्की वर्षा हो सकती है।
गुवाहाटी में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और मध्यम वर्षा हो सकती है। यहाँ न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि अधिकतम तापमान 32 डिग्री रहने की संभावना है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जम्मू में न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। अधिकतम तापमान 36 डिग्री रहने की उम्मीद है। शहर में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और वर्षा या आंधी चल सकती है। श्रीनगर में आसमान बादलों से घिरा रहेगा और वर्षा हो सकती है। यहाँ का न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और इसके अधिकतम 25 डिग्री सेल्सियस तक जाने की संभावना है। गिलगित में आसमान साफ रहेगा और वर्षा हो सकती है। तापमान 15 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच बना रहेगा। मुजफ्फराबाद में आसमान सामान्य रूप से बादलों से घिरा रहेगा और बारिश हो सकती है। यहाँ का न्यूनतम तापमान 19 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि अधिकतम 34 डिग्री रहने की उम्मीद है। समाचार कक्ष से मैं तृप्ति श्रीवास्तव।
भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय अमेरिका के लॉस एंजलिस शहर में शुरू हो गया है। विवेकानंद योग विश्वविद्यालय नाम की संस्था का उद्घाटन कल विदेश राज्य मंत्री मुरलीधरन और विदेश मंत्रालय की स्थायी संसदीय समिति के अध्यक्ष प्रेम प्रकाश चौधरी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए किया। इस अवसर पर विदेश राज्य मंत्री ने कहा कि स्वामी विवेकानंद ने विश्व भाईचारे का संदेश अमेरिका से दिया था और उनकी स्मृति में स्थापित किया जाने वाला ये विश्वविद्यालय अमेरिका से समूचे विश्व को योग का संदेश देगा। जाने माने योग गुरु नागेंद्र इस विश्वविद्यालय के पहले अध्यक्ष होंगे। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने उद्योगों से प्रतिस्पर्धी लाभ विकसित करने, गुणवत्ता पर ध्यान देने और नए उद्देश्य तथा सेवाएं तलाशने का आह्वान किया है। श्री गोयल ने सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के पदाधिकारियों और विभिन्न सेवा क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व कर रहे पक्षकारों के साथ बैठक में ये बात कही। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश में एक दिन में दो लाख से अधिक कोरोना की जांच, कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर छप्पन दशमलव सात शून्य प्रतिशत हुई। भारत तिब्बत सीमा पुलिस नई दिल्ली के छतरपुर स्थित राधा स्वामी सत्संग ब्यास के कोविड देखभाल केंद्र की जिम्मेदारी नोडल एजेंसी के रूप में संभालेगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, भारत और रूस के संबंध विशेष सामरिक साझेदारी पर आधारित। रूस ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत के दावे का समर्थन किया। और भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने कहा, नकारा और ठुकराया परिवार समूचे विपक्ष के बराबर नहीं। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।